फ्रेंड्स, आज के टॉपिक्स में हम electrical की control wiring को समझेंगे। खासतौर से electrical की बेसिक control wiring किस प्रकार से की जाती है, उसमें कौन कौन से सैम्बल होते हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्योंकि किसी भी electrical wiring को हमको समझना है तो उसमें हमको उसके सैम्बल के बारे में पता होना चाहिए कि वो सैम्बल किस कंपोनेंट को डिनोट करते हैं। जैसे कि स्टार्ट या स्टॉप पुश बटन के लिए कौन सा सैम्बल यूज होता है, कॉन्टेक्टर और कॉइल के लिए कौन सा सैम्बल होता है, इन सभी के बारे में हमको पता होना चाहिए। क्योंकि हम आज ये अपने इस वीडियो के में सबसे पहले पार्ट वन में electrical की बेसिक control wiring के बारे में बताएंगे और सेकंड पार्ट में हम आपको इसकी एडवांस control wiring के बारे में बताएंगे कि इसकी control wiring को किस प्रकार से समझा जाता है। क्योंकि electrical panel में अगर हमको किसी भी फॉल्ट को फाइंड करना है तो हमको control wiring के बारे में पता होना चाहिए। अगर हम इसकी control wiring के बारे में नहीं पता है तो हम किसी भी फॉल्ट को फाइंड नहीं कर सकते। तो दोस्तों, सबसे पहले हमको इसकी control wiring के बारे में पता होना चाहिए। तो दोस्तों, बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं।
सबसे पहले अगर हम control wiring को या control wiring diagram को समझना है तो इसके लिए हमको डिफरेंट टाइप के electrical कंपोनेंट के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि electrical control wiring में बहुत से कंपोनेंट होते हैं, उनकी सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन भी दिया जाता है। इस स्लाइड में आप देख रहे हैं जैसे कि यहाँ पे ऑन पुश बटन दिया हुआ है, ऑन पुश बटन का ये सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है। ऐसे ही आप यहाँ पे ऑफ पुश बटन देख रहे हैं, इसका भी सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन दिया हुआ है। और यहाँ N O N C element है, ये यहाँ पे दिए हुए हैं। इसके अलावा यहाँ ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट दिए हुए हैं, इनका भी यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन दिया है। इसके अलावा भी यहाँ पे कॉन्टेक्टर और एम सी बीज के भी यहाँ पे सिंबल दिए हुए हैं। इस प्रकार इन सब सिंबल से आप सिंबल से आप समझ सकते हैं कि इन electrical control wiring में कौन सी सिंबल, कौन सा कॉन्टेक्टर या कौन सा एलिमेंट कहाँ पे यूज किया जा रहा है। अब मैं यहाँ पे dol starter और star delta के द्वारा आपको समझाऊंगा कि इसकी control wiring को किस प्रकार से समझा जाता है। जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं ये dol starter है और यहाँ इसकी control single line control diagram दिया हुआ है। ये कंट्रोल है और इसके साथ ही इसका पावर डायग्राम भी दिया जाता का भी यूज करते हैं, जिसमें हम कॉन्टेक्टर को थ्री फेज की सप्लाई देते हैं, एमसीबी को थ्री फेज की सप्लाई देते हैं। लेकिन यहाँ हम control wiring को समझ रहे हैं तो यहाँ control wiring diagram को यहाँ पे आप देख रहे हैं। यहाँ पे जो ओवरलोड रिले है, यहाँ पे 95 और 96 में ओवरलोड रिले के टर्मिनल में कनेक्शन किए जाएंगे। इसके साथ ही वन और टू नंबर यहाँ पे एलिमेंट के वन और टू नंबर में पुश बटन में यहाँ कनेक्शन होंगे। इसके अलावा थ्री और फोर नंबर जो एलिमेंट है उसमें कनेक्शन होंगे। ये नॉर्मली ओपन एलिमेंट का पुश बटन का कनेक्शन है, वो यहाँ पे दिया हुआ है। इसके साथ ही तेरह और चौदह ये ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, या ये इस कॉन्टैक्टर के ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है जिसमें इनको कनेक्ट किया गया है। यहाँ पे A one A two contact दिए हैं जो कि किसी भी कॉन्टैक्टर की कॉइल को सप्लाई दी जाती है। इस प्रकार आपने यहाँ समझ लिया कि dol starter में जो ये सिंबल दिए गए हैं या ये जो एलिमेंट के सिंबल दिए गए हैं, यहाँ पे कौन सा कॉन्टेक्टर या कौन सा एलिमेंट यूज किया जाना है।
अब हम यहाँ star delta starter के द्वारा जानेंगे कि इसकी control wiring को किस प्रकार से हम समझ सकते हैं। यहाँ पे 96 और 95 जो ओवर रिले के पॉइंट हैं, ये नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट रहते हैं। इसके अलावा स्टार्ट पुश बटन और स्टॉप पुश बटन यहाँ पे दिए हुए हैं और यहाँ पे जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है 43 और 44, यहाँ पे मेन के कॉन्टैक्टर में ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट जो लगाया होगा 43 और 44 होगा, जो लैच करने के लिए काम आता है। और इसके अलावा यहाँ पे जब टाइमर है जो ए वन और ए टू कॉइल है, इसके कॉन्टैक्ट में यहाँ सप्लाई जाएगी, ए वन और ए टू को एनर्जाइज करेगी और इसके दो कॉन्टैक्ट रहेंगे सत्रह अठारह जो सेवनटीन एटीन होगी, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट होगी। सबसे पहले सेवनटीन और एट्टी जैसे ही एक्टिव होगा, सेवनटीन और एटीन एक्टिव हो जाएगी, जो कि जो कि डेल्टा कॉन्टेक्टर के ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू, ये जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसमें ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू के एन सी कॉन्टैक्ट से होके के टू में जाएगी। के टू मतलब स्टार का कॉन्टैक्ट जो है वो के टू कहलाएगा, जिसके ए वन कॉइल कॉन्टैक्ट में जाएगी। और इसके अलावा जैसे ही यहाँ पे जो सप्लाई है थर्टीन और फोर्टीन, जो कि के टू कॉन्टेक्टर स्टार के थर्टीन और फोर्टीन से होके जैसे ही लैच होगा तो ये के वन कॉन्टेक्टर में चली जाएगी, जो मेन कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाएगा। इसमें मेन कॉन्टेक्टर और स्टार कॉन्टेक्टर दोनों एक साथ ऑन होते हैं। और जैसे ही, क्योंकि थर्टीन फोर्टीन इसके ऊपर ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट बने हुए हैं, और जैसे ही कुछ टाइम बाद ये ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट एक्टिव हो जाएगा, जो टाइमर के कॉन्टैक्ट है, और ये एट, ये जो ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू एन सी कॉन्टैक्ट है वो स्टार के कॉन्टैक्ट हैं, ये, ये जब एक्टिव रहेंगे तो ये डेल्टा एक्टिव हो जाएगा। इस प्रकार ये स्टार और डेल्टा में कॉन्टैक्ट किस प्रकार होते हैं ये सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन के द्वारा मैंने आपको बता दिया है, ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो दोस्तों आपने इस वीडियो में समझा कि इस वीडियो में मैंने आपको बेसिक तरीके से बताया कि सिंगल लाइन डायग्राम या control wiring diagram के द्वारा किस प्रकार से हम पता लगा सकते हैं कि कॉन्टैक्टर में कौन सा टर्मिनल कहाँ पे यूज़ किया गया है और यहाँ पे कॉन्टैक्टर यूज़ होगा या एमसीबी लगा होगा। और इसके साथ आपको ड्राइंग में देख के, electrical wiring diagram में देख के पता लगाना है कि आपका कॉन्टैक्टर कहाँ यूज किया गया है, एमसीबी कहाँ यूज की गई है। तो दोस्तों आज इस, इस टॉपिक में मैंने आपको बेसिकली बता दिया। आने वाले वीडियो में आपको एडवांस वायरिंग बताऊंगा कि एडवांस, एडवांस वायरिंग जो होती है वो किस प्रकार से की जाती है, उनको किस प्रकार से समझा जाता है, खासतौर से पीएलसी से अगर अटैच हो या फिर कोई और भी लॉजिक से अटैच हो, वहाँ पे वायरिंग किस प्रकार से की जाती है। आई होप मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। बेसिक आपको control wiring की बेसिक नॉलेज समझ में आ गई होगी किस प्रकार से की जाती है और control wiring किस प्रकार से होती है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम एडवांस वायरिंग के बारे में समझेंगे।